प्रेदर्शनी करियर पॉइंट से आप समय का हर्दिक स्वागत करता हूँ आज हम लोग एबरेज के बारे में कुछ सवाल जानेंगे धीरे धीरे और सवाल जानेंगे चूकि अभी प्रैक्टिकल कर रहे हैं हो सकता है कि तक्निकी कुछ जानकारी का भाव हो हमें चले सबसे पहले देखते हैं आक्राओं का योगफल बटा आक्राओं की संखिया बरावर अंतिम बिशम संख्या बिशम संख्या प्लस 1 बाइ 2 जहां N आपका बिशम संख्या है एक से n तक की समसंख्याओं का उसत वरावर अंतिम समसंख्याओं प्लस 2 बाई 2 पर्थम n प्राकृत संख्याओं के घणों का उसत वरावर n इंटू n प्लस 1 का हॉल स्क्वेर बाई 4 अब पर्थम n प्राकृत संख्याओं के वरगों का उसत वरावर n प्लस 1 into 2n प्लस 1 by 6 चले, अब question के ओर चले उससे पहले मैं ये जमना चाहता हूँ औरसत है क्या? औरसत क्या है? औरसत दी गई आक्राओं का एक ऐसा मान है जहां से सारी संख्याओं का बिचलन 0 होता है deviation 0 होता है अर्थात हम कह सकते हैं औरसत एक बीक का मान होता है मध्य मान होता है चले, आगे चले हम पहला question The arithmetic mean, average of the first 10 hall number is पर्थन 10 पुर्ण संख्याओं का अंगनेतिया माध्य या औरसत ग्यात करे 10 संख्याओं है, पुर्ण संख्याओं 10 है एक घटा दीजिए, 9 बचेगा दूसरे भागा दे दीजिए सारे चार, आंसर आपका आंसर आपका क्या हो जाएगा? सारे चार 4.5 यह आंसर होगा ऐसा हमने क्यों किया? 10 पुर्ण संख्याओं 10 पुर्ण संख्याओं की गिंती आपको 9 पे जाके समाप्त हो जाएगी आईए देखते हैं सबसे पहला 0 इसके बाद 1 2 3 4 5 6 7 8 9 अगर कॉंट करे तो आपका 10 पुर्ण संख्याओं आ गया होगा देख लीजे 10 पुर्ण संख्याओं आ गया है Common Difference समान है Common Difference आप देखिएगा समान है एक-एक का Difference सम में जा रहा है अगर Common Difference समान हो अगर Common Difference समान हो तो प्रथम पद को अंतिम पद को हम जोर देते हैं और 2 से भागा देते हैं प्रथम पद को अंतिम पद को जोर करके 2 से भागा देते ह ambassadors इतना जोरना जड़ुरी भी नहीं है प्रथम पद क्या है आपका? 0, last पद क्या है आपका? 9, आप cash कर देंगे 2 equal to 9 by 2 divide जवाब करेंगे तो 4.5 आएगा वो D number answer है चलिए आगे की ओर चले हम पर्थम 10 प्राकृत संख्याओं का आउसत ज्याद करें पर्थम 10 प्राकृत संख्याओं यानि गिंती की साज संख्याओं को हम प्राकृत संख्याओं काते हैं एक से शुरू होगा कहा तक जाएगा भई 50 तक common difference समान है है की नहीं है समान बताओ एक एक का difference है ना पहला तर्म एक last term पचास पहला तर्म एक last term पचास difference एक एक का 50 में एक को जोर दीजिए आप 51 बटे do कर दीजिए 25.5 यह आपका answer हो जाएगा answer क्या हो जाएगा अपका 25.5 answer क्या हो जाएगा 25.5 देखिए आप एक लिखेंगे 2, 3, 4, 5 so on कहा तक जाना है भबबू 50 तक जाना है एक देखिए सभी में common difference क्या है समान है एक एक का difference है सभी में एक एक का difference है first term आपका क्या है एक लाश्ट रम क्या आपका पचास एक को पचास के साथ जोड़ दीजिए एक जोड़ पचास बटे दू बरावर 51 बटे दू 51 बटे दू जब दिवाइड आप करोगे तो 25.5 आएगा 25.5 आजाएगा किलियर कोई दिक्कत यहां common difference एक एक का था वही एक एक का था वहीसे भी पर्थम n प्राकिल संख्याओं का योग होता है n इंटू n प्लस 1 बाइ 2 ये योग होता है इस योग में यदि हम n से डिवाइड कर दे टोटल नमबर से डिवाइड कर दे ये n और n तो मेरा कठी जाता है तो बच जाएगा n प्लस 1 बाइ 2 तो 50 जोड एक आप कहेंगे 50 जोड एक बट दू result 51 बाइ 2 बराबर हो जाएगा 25.5 25.5 चलिए अब अगले कोश्चन के और चले हूँ तीस्ता कोश्चन है सबसे पहला सबसे छोटी अभाज संख्या दू यह एक सम संख्या भी है और यह एक अभाज संख्या भी है सबसे छोटी अभाज संख्या क्या दू एक मातर इसी सम संख्या है जो कि अभाज संख्या भी है वह दो ही है तो सबसे छोटी आवाज संग्या दो और वह सम आवाज भी है दो उसके बाद आप लेंगे क्या दो के बाद तीन दू जोर तीन जोर पांच होगा आवाज उसके बाद साथ होगा उसके बाद साथ के बाद आजाएगा आपका एक ग्यारा 7 के बाद क्या आज आगा 11 आएगा 2 जोर 3 जोर 5 जोर 7 जोर 11 जोर 13 जोर 17 15 नहीं होगा 17 17 आज़ाओ 19 19 के बाद 12 भी नहीं होगा वजा करके 20 होगा total मेरे हिसाब से 7 दनो आ गिया होगा बटे क्या करेंगे आप बटे total numbers कितना है एड़ करने के लिए सब जर्य असान तरीका होता है, जहाँ 0 बन जाए न, वहाँ एड़ कर लो, जहाँ 0 बन जाए, वहाँ एड़ कर लो, आप देखो, 23 को, 7 को एड़ कर लोगे, यह 30 हो जाएगा, यह दोनों मिल करके कितना दे देगा? 30, 19 को 11 को add करो ये दोनों मिल करके भी 30 देदेगा 17 तेरा add करो ये दोनों भी 30 देगा कितना 30 वागो 1, 30, 2, 30, 3, 30 यानि 3 वार 30 30 तिया नब 9 चलिए उसके वाद ये देखिए 5 आड करेंगे 3, 2 ये 3 मिल करके 10 होगा total 100 हो गया by क्या करेंगे आप 9 जब इसको divide करेंगे 11, 1 by 9 c number आपका answer हो जाएगा clear अब अगले question के और चले अगला question है 50 तक कि सभी विशमसांख्याओं का आउसत ज्यात करें सबसे छोटी विशमसांख्याओं एक आईए एक उसके वाद लेंगे आप तीन उसके पांच साथ नो स्योन पचास तक पचास तक यनि पचास से पहले विशम जो होगा 49 होगा पचास से पहले विशम क्या होगा 49 होगा तो क्या हम देखे तो common difference समान है दो-दो का है common difference क्या है समान है दो-दो का difference है तो क्या हम प्रथम पद को अंतिन पद के साथ एड नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं, अब बटे दूख कर देंगे, प्रथम पद क्या है आपका, एक है, प्रथम पद क्या है, एक है, लास्ट टर्म क्या है, 49 है, दुनों के आज कीजिए, आज 2 से डिवाइड कीजिए, 50 by 2, कट गया, 25, यह आपका D number आंसर रहा, वेसे भी, 50 तक की सभी विशम संख्या का उसत पूछा जारा है, 50 में 2 से डिवाइड कीजिएगा, 25 सम, 25 विशम, 25 सम आएगा, 25 क्या जाएगा, विशम आजाएगा, अगर विशम का एवरेज पूछेगा, तो 25 हो जाएगा, अगर सम का इ पूछा गया था, वह आपका बिशम संख्याओं का था, यह ओड नंबर्स था, इसलिए हमने क्या किया, 50 तक में 25 विशम है, तो 25 आपका आंसर है, चलिए, अगला कुश्चिन के वर चले हम, पाचमा कुश्चिन है, पर्थम एक सव घन पूर्णांकों का आउसत ज्याद करें, आईए, एक, एक, दू, तीन, चार, पाँच, छे, सो आउन, कहा तक, एक सथक ने बाबू, चलिए, देखिए, कोमन डिफरेंस समान है, सब को एड भी नहीं करना है, कोमन डिफरेंस समान एक, एक का डिफरेंस है, फर्स्टन क्या आपका, एक, लास्टन क्या है, एक सो, एक को एक सो के साथ जोर दीजा, एक को जैसी एक सो के साथ जोरेंगे, एक जोर एक सो जैसी आप बनाएंगे, आप बाइट टू करेंगे, रिजल्ट मेरा आएगा, एक सो एक बटे दू, इस की मेरा c number answer हो जाएगा c number क्या हो जाएगा answer हो जाएगा next question के ओर चले हम एक सो से कम सभी विसम संख्याओं का आफशत ग्याद करें एक सो से कम the average of all odd numbers less than hundred will be तो सबसे छोटी विसम संख्या की बात करें one one three five seven nine seven एक सो से कम है यहीं 99 first odd number one last 99 by two hundred by two result कितना 50 b number answer मेरा b number answer हो जाएगा अगला question क्यों चले पर्थम दस प्राकिश संख्या के वर्गों का उसत ग्याद करें पर्थम दस प्राकिश संख्या के वर्गों का उसत ग्याद करें इस प्राकिश संख्या के वर्गों का उसत का फर्मूला होता है n प्लस one into two n प्लस one by six by six पर्थम कितना लेना है वहीं, 10, 10, पर्थम कितना लेना है, 10, n के जिगाफ़ आप क्या रखेंगे, 10, 10 प्लस 1, 2 मल्टिपाइल 10, प्लस 1, बाई 6, इसको आप लिखेंगे 11, 10 दोने 20, 21, 21 बटे हुआ, 6, 3 से कार दीजिये, 2 टैम में, यह 7 टैम में, 77 बाई 2, आ जाएगा आपका, 38.5, 38.5, यह आपका, डी नंबर, आंसर हो जाएगा, चलिए, अगले कुश्चन के वर चलें, बहुत ही अच्छा कुश्चन है, तीन संख्याएं, X, Y, Z का आउसत 45 है, उनमें, X संख्या, Y तथा Z के आउसत से, Y तथा Z के आउसत से, 9 अधिक है, Y और Z का आउसत, Y से दो अधिक है, तदमसार X और Z का अंतर गयात कितना है, अंतर गयात करें, ठीक है, अब देखिए, अगर मैं कहूं आपसे, 10 और 20 का आवरेज यात करें, आपको होगे सर, यह 15 होगा, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस माइनस 5, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस प्लस 5, यहाँ देखिए, जितना यह कम है, उतना ही यह क्या है? जादा है, जितना यह कम है, उतना ही इधर रख देते हैं, z को इधर रख देते हैं, y और z का आउसत कहीं ने कहीं तो होगा, यह आउसत, यह average, यह average जो है, वह y से दो अधिक है, यह minus 2, y minus 2 में जाएगा, तो z क्या आएगा, plus 2 में आएगा कि नी, देखें, जितना यह कम, उतना ही यह ज़्यादा होगा न, उसके question में कहा जा रहा है, उनमें x संख्या, y और z के आउसत से 9 अधिक है, y और z का आउसत यह है, इस से 9 अधिक कोन है, 9 अधिक तो वह वो मेरा x है, 9 अधिक x है, आपसे पूछा क्या जा रहा है, आपसे पूछा क्या जा रहा है, आपसे पूछा यह जा रहा है, x और z का अंतर ग्यात करे, X और Z का अंतर ग्यात करे, अब देखिए इस यहां से यहां तक का डिस्टेंस दो इनिट यहां से वहां तक का डिस्टेंस दो इनिट, यहां से यहां से पूरे का हॉल डिस्टेंस कितना नौ अधिक था न, देखिए यह 9 अधिक है, यह distance 2 है, यह पूरा distance, whole distance कितना है, 9 है, तो यह distance, यह प्यारा सा distance, मुस्कुराता सा distance, 9-2 equal to 7 होगा, that means, B आपका answer होगा, यह आपका B हो जाएगा, क्या answer हो जाएगा, ठीक है, अगले question के वर चले, बहुत ही अच्छा question है, यह आप चाहें, तो इसका screenshot भी ले सकते हैं, चले, A, B, C का ओसत M है, यह यह A, B, प्लस B, C, प्लस A, C equal to 0 हो, तो A square, B square, C square का ओसत क्यात करें, ठीक है, हमें दिया हुआ है क्या, A, B, C का ओसत, A, B, C का ओसत, इस A, B, C का ओसत कितना दिया हुआ, M दिया हुआ, जब average M है, तो योग 3M होगा, जब average किसी भी तीन संख्याओं का average M है, तो तीनों का योग क्या हो जाएगा, 3M, तो हम का सकते हैं, A plus B plus C equal to 3M, उसके बाद दिया हुआ आपको, A, B plus B, C plus A, C equal to 0, निकालना क्या है, A square plus B square plus C square, यदि हमें योग पता चल जाए, तो average तो पता चल ही जाएगा, यदि तीन संख्याओं, तीन से divide कर देंगे, average तो निकल ही जाएगा, इस तीनों का प्रियोग एक फर्मूला में हुआ है, वो आप लोग जानते ही होंगे, A plus B plus C, का whole square बढ़ावर, आपको A square plus B square plus C square, plus 2 into A, B plus B, C, अब plus A, C, अब देखे, A plus B plus C, A plus B plus C equal to 3M है, तो 3M का square करेंगा, तो क्या जाएगा, 9, 9M square, ये बढ़ावर, A square plus B square plus C square, additives रहने देते हैं, A square plus B square, अब plus C square, plus 2, ये सारा का value कितना, 0, ये whole 0, तो बच गया क्या आपका, A square plus B square plus C square, बढ़ावर, 9M square, एबरेल निकालना है, तो by 3 कर देंगे, 9M square by 3, 3, 3 से 3 time में कट जाएगा, result आपका 3M square हो जाएगा, वो आपका B number में दिया हुआ है, वो आपका B number में दिया हुआ है, अगले question के और चले, पहले clean, चार लगातार आने वाली समसंख्याओं का आउसत 27 है, उनमें सबसे बड़ी समसंख्या होगी, 3, the average of 4, consecutive event number is 27, the largest number among them will be, numbers total कितने हैं, numbers total कितने हैं, आप गौड करें, numbers कितने हैं, 4, आप से बड़ी संख्याओं पूची गई है, तो 4 है, इस समसे एक घटाइए, बताइए कितना होगा, 3, इसको जाकर के average के साथ आप add कर दो, average के साथ add करो, जोरो, 37, 13 मिलके कितना, 30, यह आपका answer हो जाएगा, यह आपका क्या हो जाएगा, answer हो जाएगा, आएए देखते हैं, यह A, B, C, D, यह common difference समान होगा, कारण 4 समसंख्या है, 4 लगातार समसंख्या है, तो common difference क्या हो जाएगा, mais जब common difference समान होगा, average बीच में, तो दो का 1 difference ही, हआँ, यहाँ से 2 का 1 difference, यहाँ से 2 का 1 difference, average इस जिएपर होगा, या नहीं होगा, बताए, होगा, निस्चितरूप से होगा, और यह average कितमा दिया हुआ गए? 27 यह जब 27 तो आपको होगे यह 28 यह आपका 30 यह आपका सबसे बड़ी संख्या आपका यह answer होगे है clear? आगे बढ़े यदि 6A plus 6B ब्राबर 84 हो तो A और B का आउसत ज्यात करे ठीक है? आईए 6A plus 6B equal to 84 6 को मनाएगा वावू तो कोँगे A plus B बराबर 84 A plus B बराबर 84 by 6 14 अब आपसे पूछा गया है A plus B by 2 अब बताइए जड़ा A plus B के जगा पड़ा आप क्या रखेंगे? 14 रखेंगे बटे दू करेंगे इसे काटेंगे कितना आ जाएगा? साथ आ जाएगा answer ठीक है? यह आपका answer हो गया. आसा कर रहा हूँ उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा चुकि आज पहला दिन है इसलिए सीखने के करण में हो सकता है कुछ टेक्निकल त्रोटी रह गई हो त्रोटी हो गई हो इसलिए आप हमें छमा करेंगे आगे से प्रियास रहेगा कि आपके आप लोगों के उम्मीद पर मैं खड़ा हूँ तुरूँ धन्यवाद